बीजेपी सांसद भोला सिंह जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, पिछले एक हफ्ते की बात करें, इस हफ्ते की भी बात करें, पार्लियामेंट अभी तक चल नहीं पा रही है, विपक्ष लगातार जेपीसी की मांग पर अड़ा हुआ है, क्या कहेंगे?
देखिए, ये दुर्भाग्य है कि जिस पार्टी ने देश में आज़ादी के पचहत्तर सालों में तिरसठ साल शासन किया, सत्ता उनकी रही, प्रधानमंत्री उनके रहे और उनके नेता जो कांग्रेस के राजकुमार जिनको मानते हैं राहुल गांधी जी, वो पार्लियामेंट में कभी आते नहीं हैं। पार्लियामेंट में हाजिरी देखें उनकी तो एक परसेंट भी नहीं होंगी। और दुनिया में जाके देश की छवि खराब करने के लिए, देश को बदनाम करने के लिए वो बोलते हैं कि उनको पार्लियामेंट में बोलने का मौका नहीं मिलता है। उनका अगर रिकॉर्ड निकाला जाए, उनसे पूछा जाए कि आपने कितने डिबेटों में हिस्सा लिया है, और जब भी वो और उनकी पार्टी के नेता पार्लियामेंट में रहे, कोई भी डिबेट हुआ, जब रिप्लाई हमारी सरकार का दिया जाता है वो वहाँ से भग जाते हैं, सुन नहीं पाते। तो ये दुर्भाग्य की बात है। और राहुल गांधी जी की वैसे पार्लियामेंट नहीं चल रही है, इतना माफ़ी मांगने में उनको क्या प्रॉब्लम है? जब देश के सामने उन्होंने दुनिया के सामने देश की छवि को धूमिल करने का कार्य किया है, उनको थोड़ा आकलन करना चाहिए कि तिरसठ साल में उन्होंने देश को कितने एम्स दिए और मोदी जी ने आठ साल में कितने दिए, कितने आईआईटी दिए, कितने आईआईएम दिए, कितने एयरपोर्ट बनाए, कितने नेशनल हाईवे बनाए, कितने लोगों को शौचालय दिया, कितनों को आवास दिया, कितनों को उजाला के कनेक्शन दिए, कितनों के खाते खुलवाए, कितनों के पेंशन दे रहे। ये सारी व्यवस्थाएं देखने के बावजूद भी वो आकलन करें अपना, जो वो तिरसठ साल में नहीं कर पाए वो हमारी सरकार ने माननीय मोदी जी के नेतृत्व में आठ साल में किया है। देश की जनता का प्रेम, अटूट प्रेम मोदी जी के साथ, भारतीय जनता पार्टी के साथ है। इसको लेके बौखलाते रहते हैं। देश में इनको, इन्होंने यात्रा निकाली, यात्रा का जो, यात्रा का जो इनको परिणाम मिला उसको लेके बौखलाए हुए। अभी ये कहते हैं कि बोलने नहीं दिया जाता है। ये तिरसठ साल शासन करने के बाद तिरसठ साल में क्यों नहीं गए जम्मू कश्मीर में तिरंगा फहराने के लिए लाल चौक पे? वो क्यों 2023 में मोदी जी की सरकार आने के बाद गए जब धारा 370 हटी? तो ऐसा इनका, ये इनका एक पूरी कांग्रेस पार्टी का, पूरे गांधी परिवार का लोगों को गुमराह करने का, लेके लगातार गुमराह करते रहे। इनकी आदत में आ गया है कि लोगों को गुमराह करना है, गुमराह करके वोट लेना है और फिर गायब हो जाना है। ये अमेठी से इतनी बार सांसद रहे, इनकी माताजी रायबरेली से इतनी बार सांसद हैं। देखिए क्या विकास है वहाँ। 2014 के मोदी जी के आने के बाद वहाँ पे विकास के काम शुरू हुए हैं। लोगों के घर पे छत वहाँ पे नहीं है, पीने का पानी वहाँ को नहीं मिलता है, कोई डेवलपमेंट वहाँ नहीं है। एम्स बनना है, बाकी चीज़ें हो रही हैं तो मोदी जी के आने के बाद बननी है। थोड़ा आत्मचिंतन को करना चाहिए। देश की जनता समझ चुकी है, गुमराह उनसे नहीं होगी और संवैधानिक रूप से उनको माफ़ी मांगनी चाहिए।
कांग्रेस ये कह रही है कि सर कोई ऐसा कार्य नहीं किया जिसकी वजह से राहुल गांधी माफी मांगे।
अब वो तो कुछ भी करेंगे तो उनको लगता है कि नहीं किया है। अभी तो उनको आत्मचिंतन करना चाहिए, क्यों देश के बाहर जाके मतलब दुनिया के बाहर, दुनिया में देश की छवि खराब कर रहे हैं। जिस तरीके से माननीय मोदी जी के नेतृत्व में पूरी दुनिया का विश्वास पूरे हिंदुस्तानियों पे, भारत पे, भारत की सरकार पे बना है, उसका परिणाम हम देख रहे हैं। भारत आज जी ट्वेंटी का अध्यक्षता कर रहा है। आज दुनिया को अगर कोई आपदा आती है तो भारत उसमें सहयोग कर रहा है, चाहे वो यूक्रेन हो, चाहे वो कहीं और भी हो, भारत उसमें पूरा सहयोग कर रहा है उनको। आज जब हम लोग बाहर इंतज़ार करते थे कोई महामारी आएगी, बाहर से मेडिसिन मिलेगी, वैक्सीनेशन मिलेगी, बाहर के लोग हमें राहत भेजेंगे, आज हिंदुस्तान हमारा देश दुनिया को राहत भेज रहा है, वैक्सीनेशन बाहर भेज रहा है, मेडिसिन बाहर भेज रहा है। तो इन सबके लिए सौभाग्य की बात है। ये इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, क्योंकि इनकी दलाली की दुकानें बंद हो गई हैं, इनका जो लूटपाट का धंधा था वो बंद हो चुका है। अब देश आगे बढ़ रहा है, योजना नीचे तक पहुंच रही है, इसको लेकर बौखलाहट इनमें है।
लगभग 16-17 विपक्षी पार्टियां हैं जिन्होंने कल पीसी भी की है विजय चौक पर। उनका कहना है कि ईडी, सीबीआई ये विपक्ष को टारगेट करने के लिए ज़बरदस्त डाले, उसमें समाजवादी पार्टी भी शामिल है।
अब ये देखिए कि ईडी, सीबीआई छापे डाल रही है, तो क्या उनके घर में जो पैसा मिल रहा है वो बीजेपी ने रखवा दिया? वो जो काला धन इन्होंने लूटा है देश का, वही तो निकल रहा है। तो ये तो मोदी जी ने कहा ही था कि जो देश में काला धन लूट कर लोगों ने किया है उनको कार्रवाई करेंगे, उन पर काले धन को वापस लाएंगे, जो जनता का पैसा जनता के पास जाएगा, तो उसमें गलत क्या है? वो तो ठीक है। क्यों पैसा कहाँ से निकल रहा है? अब वो भी कह देंगे कि वो सीबीआई साथ लेके जा रही है, मोदी जी ने पैसा भिजवा दिया घर पे। पैसा तो उन्हीं का है, कहाँ से आया वो पैसा?
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सांसद बीजेपी और कांग्रेस से हटाकर आएंगे।
अखिलेश यादव जी ने 2019 के परिणाम देख लिए हैं। उनकी पत्नी हारी, उनके चचेरे भाई हारे, उनके ममेरे भाई हारे, उनके फुफेरे भाई हारे, और बाकी आगे परिणाम आ जाएगा। 2019 में देख लेंगे, 2019 में देख लिया उन्होंने, 24 में देख लेंगे कि आपके परिवार में कितने लोग जीतते हैं।
बात करने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन चंदन के साथ दिल्ली से हृदय यादव, न्यूज़ पॉइंट।